नमस्ते आप सभी को, आपका स्वागत है मेरे चैनल Durga Tarot में और मैं हूं आपकी टैरो रीडर वैशाली शर्मा। और अगर आप हमारे चैनल से Personal tarot reading booking करना चाहते हैं या जो हमारी हवन सर्विसेज हैं वो आप बुकिंग करना चाहते हैं तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं। जो WhatsApp नंबर है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। और जो हमारी हवन सर्विसेज हैं, जो यज्ञ सर्विसेज हैं, महायज्ञ सर्विसेज हैं, वो अलग-अलग प्रकार की अवेलेबल हैं। एक तो छोटे यज्ञ होते हैं, महायज्ञ होते हैं और अलग-अलग दिन के होते हैं, एक दिन के, तीन दिन के, पाँच दिन के, ऐसे ही आगे दिन बढ़ते जाते हैं। तो उस हिसाब से आप अपने लिए बुकिंग कर सकते हैं, जैसे कि दुर्गा माँ हवन, काली माँ हवन, विष्णु सहस्त्र नाम हवन, शिव सहस्त्र नाम हवन, ऐसी अन्य सहस्त्र नाम हवन के जो सर्विसेज हैं वो भी उपलब्ध हैं। तो जो भी आपकी मनोकामना हो या जो आपकी इच्छा है, आप उसके अनुसार अपने लिए बुकिंग कर सकते हैं। अब हम आते हैं आज की रीडिंग पर कि शनि देव का आपके लिए क्या संदेश है। तो देखते हैं आपके कार्ड्स यहाँ पे क्या बोल रहे हैं। तो शनिदेव का संदेश आपके लिए ये है कि देखिए, जो आपकी लाइफ में अभी जो भी परिस्थितियाँ चल रही हैं, पहली बात तो वो चीज़ है, आपको अपने ऊपर विश्वास रखना होगा और अपने आप को बदलते और ऊंचा बढ़ाते हुए चलना होगा, ठीक है। पहली बात तो यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है कि आपकी लाइफ में शुरू से जो था वो बहुत ही ज़्यादा एक आपको डिफ़िकल्टी रही है अपनी खुद की, जो कहते हैं ना, आइडेंटिटी को पहचानने में और एक अलग कहते हैं ना अपने सच में पूरे स्वरूप में आने में, है ना। क्या रहा है कि और पास आपकी जो परिस्थितियाँ और सिचुएशन ऐसी हुई जो कि आपके साथ काफ़ी ज़्यादा मिक्सअप हो गई, बहुत मैसअप हो गई। मतलब जैसे कहते हैं ना कि हर इंसान का खुद को देखने का नज़रिया होता है, अपने बारे में एक ओपिनियन होती है, धारणा होती है। तो आपको जो अपने बारे में एक ओपिनियन थी वो एक बनाने में उसको बहुत ज़्यादा कठिन लगा, है ना, डिफ़िकल्टी लगी आपको वो चीज़ को बनाने में। लेकिन यहाँ पे क्या है, आपको ये समझना होगा कि लाइफ क्या है, ये सिर्फ ऐसा नहीं है कि ये सब चीज़ें कोई इंसान लेकर पैदा होता है, पर यहाँ पे क्या है, आपको अपने ही फेजेस को पहचानना होता है। फेजेस मतलब देखो, यहाँ पे शनिदेव आपसे ये कह रहे हैं कि आप अपने आप को तभी पहचान पाएंगे जब आप ये देखेंगे कि आपने हर परिस्थिति में कैसे आपने अपना डिसीजन लिया, आपने क्या सोचा, क्या आपका इंटेंशन था, है ना। तो उससे आपकी क्या है, एक खुद की एक इमेज बन पाएगी। और जो आपकी और पास जो परिस्थितियाँ हो रही हैं उसको ऐसे समझो कि वो एक तरीके से, भाई देखो, मिरर है। मिरर मतलब कि आईना है जो आपको आपकी पहचान कराने आया है, है ना। तो आपको ये नहीं समझ सोचना है कि हाय मेरे साथ ऐसा हो गया, ये हो गया। जो एक तरीके से कहते हैं ना, एक रोने वाला जो एक सिस्टम है, वो जो अपने जो घटना है या अपना दुख है या अपनी परेशानी, अपनी लाचारी बेचारी को पकड़ के नहीं बैठना है, है ना। नो डाउट आप इंसान हैं, आपको दुख होगा, लेकिन आपकी जो लाचारी बेचारी है उसको पकड़ के नहीं बैठना है, है ना। चीज़ों को जाने दो और अपने आप को थोड़ा सा ऊपर उठाकर देखो, मतलब कि थोड़ा भगवान की नज़र से चीज़ों को देखो, ये देखो कि लाइफ में ऐसा क्यों हुआ, आपके साथ ही क्यों हुआ, आपने क्या सोचा था, या जिस बंदे ने आपको धोखा दिया या अगर आपके साथ कुछ गलत हुआ तो ऐसा क्यों हुआ, है ना। तो इससे क्या है, आप एक तरह से क्या ना डिफरेंस समझ पाओगे। डिफरेंस मतलब अंतर समझ पाओगे कि क्या झूठ है, क्या सच है, क्या सिर्फ बातें हैं, क्या आपकी रियलिटी है, क्या सिर्फ जो दूसरे लोगों के ताने हैं या दूसरों का नज़रिया है या सिर्फ दूसरे आपको क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं, और क्या उनका क्रिटिसिज्म सही है या फिर सिर्फ और सिर्फ दकियानूसी बातें हैं, है ना। तो ये सब चीज़ें आपको समझ तभी आएंगी जब आप अपने आप को पहचानेंगे। और अगर आपकी कोई, जैसे कहते हैं ना, अगर दूसरों का क्रिटिसिज्म आपको लग रहा है कि सही है, तो फिर आपको ये पहचानना होगा कि उस क्रिटिसिज्म को कैसे एक्सेप्ट करके अपने आप को बेहतर बनाया जाए, है ना। अपनी जो आपका जो सफ़र है, देखो लाइफ यहाँ पे शनिदेव कह रहे हैं ये नहीं है कि आपकी अभी ख़त्म हो गई। हो सकता है आप बहुत ज़्यादा दुख में हैं, बहुत ज़्यादा अटैच हो गए हैं पास्ट की बातों से, लेकिन सच ये है कि देखो समय तो बीत रहा है, आपकी लाइफ बढ़ रही है, आप आगे बढ़ रहे हो, पर यहाँ आपको क्या मेंटली भी आगे बढ़ने की ज़रूरत है। आपको अपने मानसिक तौर पर अपने आप को ऊपर उठाना है, अपने आप को लेवल अप करना है, है ना। तो वो जब ही आएगा जब आप जो घटनाक्रम है उसको गहराई से समझोगे, है ना, कि इसके पीछे क्या मीनिंग था, क्यों किया भगवान ने ऐसा, या ऐसा आपके साथ क्यों हुआ, है ना, इसमें आपकी कहाँ गलतियाँ हुई हैं, कहाँ आपने लापरवाही करी या कहाँ आपने सही सही किया, तब जाके आप अपनी खुद की एक इंडिविजुअलिटी बना पाएंगे और अपने लिए स्टैंड ले पाएंगे, और जो आपका जो सच है उसको आप बिल्कुल एक कॉन्फिडेंस के साथ पकड़ कर रखेंगे, है ना। तो यहाँ पे आपको ये समझना है, शनिदेव ये कह रहे हैं बाकी की चीज़ें तो सेकेंडरी हैं, पर लेकिन आपका जो एक खुद पर विश्वास होता है, आत्मविश्वास है, और जो आपने अपनी लाइफ में डिसीजंस लिए हैं उसमें जो आपका कॉन्फिडेंस है कि हाँ आपने कोई डिसीजन लिया तो वो किसी रीज़न से लिया और उसके पीछे की नीयत क्या थी, अच्छी थी या सेल्फिश थी या बुरी थी या नादानी थी, इस तरह से आपको देखना है।
और दूसरी बात ये है, कुछ लोग जो अपनी प्रेगनेंसी को लेकर चिंतित हैं तो आपको वो चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। जो भी आपकी प्रेगनेंसी में ग्रोथ या डेवलपमेंट है वो सही हो रहा है। आप बस अपना हेल्थ का ध्यान रखें और ख़ासकर जो आपकी मून साइकिल्स हैं उसमें आप थोड़ा ध्यान रखिए, जो ठंडी चीज़ वगैरह से बचने की कोशिश करें। ठंडी जैसे आइसक्रीम वगैरह अगर आप खाएं या कोई भी ऐसी चीज़ जो आपको ठंडक दे, उससे थोड़ा सा बच के चलें। बाकी देखो, आप प्रोटेक्टेड हैं। और रही बात किसी भी ऐसी चीज़ की कि किसी चीज़ का आप पर इल इफ़ेक्ट है या कुछ है, तो यहाँ पर शनिदेव ये कह रहे हैं कि आपको सिर्फ देखो भगवान पर विश्वास करके आगे बढ़ते रहना है, क्योंकि देखो इफ़ेक्ट तो किसी ना किसी चीज़ का लाइफ में होता रहेगा। कोई भी ऐसा इंसान या या भगवान भी ऐसे नहीं हुए हैं जो कि प्लानिटरी सिस्टम के इफ़ेक्ट से बच बच पाए हों या ग्रह के इफ़ेक्ट से, असर से बच पाए हों, है ना। लेकिन आपकी क्या है, आप इनसे ग्रह के जो इफ़ेक्ट है आप उनको कम कर सकते हो, अपने आप को थोड़ा सा बचा कर चल सकते हो, प्रोटेक्ट करके चल सकते हो और किसी भी भारी नुकसान से अपने आप को बचा सकते हो। तो उसके लिए आपको ये करना है, अपना फोकस जो भी किसी एक भगवान को या एक हायर पावर को आप मानते आए हैं उसी को मानते चलिए और उनको छोड़िए मत। आप जिसको भी मानते हैं, जो भी भाई हिंदू भगवान में जो भी जिनको मानते हैं, क्रिश्चियनिटी में या किसी भी रिलीजन में आप जिनको मानते हैं, उनको आप मानते चलिए आगे और उन पर विश्वास रखिए, क्योंकि जिसकी आपने साधना करी है इतने टाइम, वही आपको प्रोटेक्ट कर रहे हैं इस सफ़र में। और बाकी आपको चीज़ों को कंट्रोल करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि चीज़ें आपके लिए क्या है, अपने आप ही चल रही हैं और रास्ता आपका सही है। जिस भी रास्ते पे आप हैं अभी इस समय सही है। बस आपको अपने अंदर देखना है कि आपने कहाँ सही किया, कहाँ गलत किया। कुछ जो अपने अंदर चेंजेस करने होंगे ना, अपने माइंडसेट में चेंजेस करने हैं, बाकी आपको सिर्फ आगे बढ़ते जाना है। यही शनिदेव का आपके लिए संदेश है। और अगर आप हमारे चैनल से फिर से अगर tarot reading लेना चाहते हैं और हवन लेना चाहते हैं, अगर शनिदेव जी का भी हवन लेना चाहते हैं या अन्य हनुमान जी हवन लेना चाहते हैं, तो आप संपर्क कर सकते हैं। डिटेल्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। मैं मिलूंगी आपको नेक्स्ट वीडियो में।